Bloodhounds Part 7 की शुरुवात में हम देखते हैं दोयंग और उसकी वाइफ घर पर होते हैं उसकी वाइफ सो रही होती है तभी उसे बॉस के नाम से किसी का पॉल आता है और वो बहुत घबरा जाता है वहीं वूजीन और गन्वू को गुंडे घेर लेते हैं वहाँ सौंग भी होता है जैसे ही गन्वू मास्क उतारता है सौंग उसे देख लेता है और डर के महा से भाग जाता है वो कॉल पर किसी से गन्वू के घर का एड्रेस नकालने कहता है अब कुछ देर बाद सभी गुंडे उन पर हमला कर देते हैं उन गुंडों के पास उन्हें मारने के लिए बहुत कुछ होता है मगर उन दोने के पास कुछ नहीं होता वो दोनों अपने हातों से उनसे लड़ रहे थे शुरुआत में गन्वू और गुजिन सही से फाइट करते हैं और बहुत सारे गुंडों को मार गिराते हैं मगर उनकी तादाद जादा थी और वो बस दो ही थे वो लोग भी उन्हें बहुत मारते हैं बुजिन देखता है कुछ लोग घेर कर गन्वू को बिना रुके मार रहे हैं बुजिन जाकर उसकी मदद करता है और वो दोनों वापस लड़ने लगते हैं तभी एक आदमी गुजिन के सर पर मारता है और उसे खून निकलने लगता है गुजिन फिर पी उट खड़ा होता है वो दोनों उन गुंडों को मार ही रहे होते हैं उसी समय यौनजू वहां आती है वो अपनी स्टिकर टेजर की मदद से उन गुंडों को मारती है और शौक दे कर जमीन पर गिरा देती है वो तीनों मिलकर उन गुंडों से लड़ते हैं और फिर सभी को बहुत जखमी करने के बाद वो तीनों बहार आ जाते हैं गनवू और वुजिन यौनजू को मदद करने के लिए शुक्रिया कहते हैं वहीं घर पर गनवू की मौम सो रही होती है तबी कोई दर्वाजा खोलता है गनवू की मौम को लगता है गनवू आया है मगर वहां यांग और उसके आदमी होते हैं वो गन्वू की मौम को बेहोश कर देते हैं और उन्हें लेकर वहाँ से जाने लगते हैं वो जैसे ही नीचे आते हैं तभी एक आदमी उन्हें बहुत आसानी से मार गिराता है यां उसकी मौम को लेकर भागने लगता है और वो उन आदमी उसे लड़ रहा था उन्हें मारने के बाद वो आदमी यांग के पीछे जाता है यांग बहुत डर जाता है और गन्वू की मौम को वैसे ही सड़क पर छोड़ कर वहां से चले जाता है वो आदमी देखता है गन्वू की मौम के सर से खून निकल रहा है वो यांग के पीछे जाता है और उसे चाकू से मार गिराता है हम देखते हैं वो आदमी सूशी रेस्टरंट का ओनर था जिसका नाम मिस्टर जैंग है वो यांग के मुँ में कपरा डाल कर उसके दोनों पैरों की नसों को काट देता है वही दोयंग जब सब्वे पहुचता है तो देखता है वो सारे आदमी जखमी हालत में वहां से जा रहे होते हैं ये देखकर वो खुश हो जाता है और वहां से वापस जाने लगता है मगर तभी एक आदमी उसे रोकता है और पूछता है कौन है तू वो उसका फॉलर पकड़ लेता है मगर दोयंग बहुत आसानी से उसे मारता है और उसे बेहोश करके वहां से चले जाता है वही बुक स्टोर में वूजिन और गनवू अपने जखमों को देख रहे होते हैं उन दोनों को बहुत चोट लगी होती है तभी गनवू को अपने मौम का कॉल आता है वो रोते हुए बताती है कोई तुम से बाग करना चाता है मिस्टर चॉए फोन लेकर कहते है तुम दोनों अभी कहा हो कुछ देर बाद यौन जो गनवू और बुजिन को अपने घर ले आती है गनवू अंदर आकर देखता है उसकी मौम के सर पर चोट लगी हुई है मगर उसकी मौम जूट बोल देती है कि मैं गिर गई थी वो उन दोनों के चहरे देख कर पूछती है तुम दोनों के चहरे को क्या हो गया है बुजिन कहता है बस खरोच लग गई थी तबी मिस्टर रो कहता है मिस्टर चॉई आप लोगों का बहुत वक्त से इंतिजार कर रहे है चलो नीचे चलते हैं वो लोग नीचे आते हैं और बैठते हैं वहां मिस्टर जैंग और मिस्टर चॉई होते हैं वो उन्हें कहते है जब तुम्हारा कॉल आया तो मैं बहुत डर गया था मुझे लगा मैं तुम्हें खो दूँगा मैं तुम दोनों को और खत्रा नहीं लेने दे सकता आज से ये काम बड़े समभा लेंगे गन्वू कहता है मैं मदद करना चाहता हूँ मिस्टर चॉय कहते है ये कोई गेम नहीं है इसमें किसी ना किसी की जान जा सकती है मिस्टर चॉय गन्वू और वूजिन को उपर जाने कहते है और यौन्जू से कहते है वादा करो कि आज के बाद तुम कभी बीच में नहीं आओगी यौन्जू हाँ कहती है और मिस्टर चॉय कहते हैं उन्हें पता है गन्मू कहा रहता है तो वहाँ नहीं जा सकते कल उसकी मौन को अनाता श्रम ले जाना अभी के लिए वो वहाँ सेफ है मिस्टर चॉय मिस्टर जैंग से पूछते हैं अब हम क्या करें वो कहते हैं मैं उसे खत्म कर दूँगा मैं कल ही दोयंग के साथ मिलकर उन्हें एक एक करके खत्म कर दूँगा मिस्टर चॉय कहता है ठीक है फिर वो अपना लॉकर खोलते है जहां बहुत सारा पैसा और सोना होता है वो एक गन निकालते हैं और उसे निशाना मारनी की कोशिश करते हैं मगर वो नहीं मार पातें क्योंकि उनके हाथों में विल्कुल ताकत नहीं होती अब अगली सुबर किम हॉस्पिटल जाता है जहां उसका डॉक्टर उसे बताता है एक आदमी के दोनों पैरों की नसों को काटा गया था और दूसरे के कंदों की नसों को किम अंदर जाता है और उनसे पूछता है वो कैसा था यांग बताता है उसकी स्पीड बहुत तेज थी और वो चाकू चलाने में एकसपर्ट था और उसके हात में साशी मी चाकू थी ये सुनकर किम हसता है, वो बाहर आता है, और सौंग से कहता है बॉम को बुलाओ, हमें एक बज़े तक मीटिंग करनी है, वही मिस्टर जैंग अपने रेस्टरॉंट में होता है, उसका पार्टनर कहता है मैं भी मदद करना चाहता हूँ, मिस्टर जैंग कहते है मैं उसे बना हुआ है, जो कि किसी वारियर के पीछे बना होता है, फिर वो एक रेस्टरॉंट में दोयंग से मिले जाता है, वो दोनों एक दूसरे से इतने साल बात मिलकर बहुत खुश होते हैं, दोयंग उसे बताता है आईल गुरुप ने एक अंडर कंस्ट्रेक्शन होटल और स्माइल कैपिटल ने पैसे इंवेस्ट किये है, मगर वो लोग किम से पैसी क्यों लेंगे, जंग कहता है किम ने जरूर कुछ किया होगा, पता करते हैं और उसे खत्म कर देते हैं, मिस्टर चॉय ने इजाज़त दे दी हैं, ये सुनका दोयंग थोड़ा घबरा जाता ह वही किम सौंग इंवम और जैंगदू को बताता है, बहुत साल पहले मिस्टर चॉय के लिए पांच चाकुबास काम करते थे, उस वक्त वो बड़ी बड़ी कंपनियों को लोन दिया करते थे, तो मार्केट में वो करोड़ों में खेलते थे, इसलिए ये चाकुबास जो थे वो रातो रात किसी भी गैंग को खत्म कर देते थे, बड़े बड़े गैंग के लोग भी मिस्टर चॉय के चाकुबास से डरते थे, मगर मिस्टर चॉय को हटाने के बाद, میںने सरिफ इन बॉम को साथ में लिया, और उन चाकुबासों को हटा दिया, क्योंकि मैं भी उनसे ड गरता था हमने दो अलग अलग गैंग्स को भीजी थी और वो अलग अलग थे इसलिए हार गए अगर साथ में होते तो ये कभी पॉसिबल नहीं था मगर फिर भी दो सबसे शातीर हाथ से निकल गए दूयोंग और जैंग दूयोंग को मैंने देखा था वो काफी शातीर था और एक ही वार में किसी को भी खत्म कर देता था और मिस्टर जैंग ने 20 लोगों के पैरों की नसे काट कर उन्हें अकेले अपाईच कर दिया था वो दोनों जेल में चाकू रखता था फिर सौंग बताता है वहाँ दो लड़के थे और कुछ देर बात एक लड़की भी वहाँ गई कि मुन लोगों को बताता है मिस्टर चॉई के पास कम से कम 5000 करोर कैश होगा वो जैंडू और इनवान को वहाँ जाकर पैसे ले आने कहता है अब अगले दिन बूजिन और गन्वू जाकर वो अनाताश्रम देखते हैं जहां उसकी मौम रहने वाली होती है अब कुछ द अब रात में मिस्टर ओम, मिस्टर चॉई, मिस्टर जैंग और दोयंग को किम के ग्रुप के सारे करीबी लोगों की जानकारी देते हैं जिसमें सौंग और जैंग दो खास होते हैं दोयंग कहता है मैं सौंग को समहाल लूँगा मिस्टर जैंग कहता है खत्म कर देना उसे म अगर दूयम थोड़ा डरा होता है। मिस्टर जैंग कहता है किन को मैं देख रूँगा। मिस्टर चॉय बताता है जिसने मुझे उस वक्त खिड़की के बाहर फेका था। वो कौन था। मिस्टर डू कहते है उसकी जानफारी निकानने में थोड़ा टाइम और लगेगा। फिर मिस्टर जैंग मिस्टर चॉय से कहता है जो कैश बुक स्चोर में है उसका क्या करेंगे। मिस्टर चॉय कहता है हटा देंगे। सौंग को उसकी खबर है। मिस्टर जैंग कहता है इन बच्चों से कहते हैं, उन पैसों को हटाने के लिए, क्योंकि हमारे पास जादा टाइम नहीं है, दोयंग कहता है तीन बच्चों ने तीस लोगों को खत्म कर दिया था, बिना चाकू या किसी हतियार के, उन्हें आप कमजोर मत समझिये, मिस्टर च यान्जू को उनका खाना बहुत पसंदाता है, गन्वो की मौम कहती है मैं तुम्हें सिखा दूंगी, फिर वो यान्जू से पूछती है क्या या अनाताश्रम मिस्टर चॉय के खुटका है, यान्जू कहती है हाँ, वो उनसे बाते करने में बीजी होती है, तब तक गन्व और वूजिन सारी साइड डिशेस खा लेते हैं, यान्जू मजाक में कहती है पर मुझे वो खाना चाहिए था, तो गन्वो की मौम वापस वो बनाने लगती है, तब यान्जू को मैसे जाता है, अब अगली सुबह दोयंग जाकर देखता है, कि सौन कहां रहता है, और मिस् होती है, मिस्टर चॉय उन्हें अंदर से जाते हुए देख रहा था, वो बहुत परिशान था, यहीं ये पार्ट एंड होता है, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करना, मिलते हैं नेक्स पार्ट में